Why we should have multiple source of income? क्यों हम लोगों को आज जो है एक से ज्यादा source of income की जरूरत है? दोस्तों, मेरा नाम kheem singh, आपका दोस्त विथ मिशन सक्सेस। आज हम इस वीडियो में ये जानेंगे कि जहां पर हम लोग काम कर रहे हैं, जिस सिचुएशन में हम लोग काम कर रहे हैं, क्या हम सेटिस्फाइड हैं? आप अपने आप से एक बारी पूछिए कि जो लाइफ मैं जी रहा हूं, जो लाइफ मैं बच्चों को देना चाह रहा हूं, जो लाइफ मैं मम्मी पापा को देना चाह रहा हूं, जो मैं फैमिली को एटमॉस्फेयर एनवायरनमेंट देना चाह रहा हूं, क्या उससे मैं सेटिस्फाइड हूं? क्या मेरी करंट सिचुएशन ओके है? यदि आपको इन सब क्वेश्चंस का आंसर हाँ में, यस में मिलता है तो please carry on with your current situation. और यदि इन सब का आंसर कहीं पे भी आपको नो मिलता है कि नहीं, मुझे और ढूंढना है, मुझे और जागना है, मुझे और अवेयर होना है, कैसे मैं कर सकता हूं, तो फिर ये वीडियो आपके लिए है। आज दोस्तों हम इस वीडियो में ये जानेंगे कि हमारे पास multiple source of income क्यों होने चाहिए, क्यों हमको एक से ज्यादा income सोर्स जनरेट करने की आवश्यकता है। यस, बिल्कुल ठीक कहा आपने, ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है हमारी लाइफ के लिए, क्योंकि अभी तक जाने अनजाने या अवेयरनेस की कमी की वजह से या माइंडसेट की वजह से या एनवायरनमेंट की वजह से या लोगों का जो हमारा हमारे आसपास में लोगों का साथ है उनकी वजह से हम कभी भी अपने आप को डाइवर्सिफाई कर ही नहीं सकते हैं या किया ही नहीं हमने। तो आज ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, इसको ध्यान से देखिएगा अंत तक, आपको ये पता चलेगा। इस वीडियो से एनालिसिस कर पाएंगे हम कि हमको multiple source of income की जरूरत क्यों है। यस, सबसे पहले फाइनेंशियल स्टेबिलिटी। क्या हम लोग स्टेबल हैं अपनी लाइफ में? क्या हम लोगों का जो करंट सिचुएशन है वो ओके है? कहते हैं ना, do not put all your eggs in one basket. बिल्कुल ठीक है, गलती से कहीं पे यदि हम ठोकर लग गई, टकरा गए, तो सारे अंडे हमारे खत्म हो जाएंगे। सो, ऐसे ही लाइफ में हम स्टेबल हैं। कई बार आपने देखा होगा दोस्तों, हम गाड़ी में चलते हैं, दूर तक जाते हैं और बगैर स्टेपनी के नहीं जाते हैं। क्यों? क्योंकि हमको पता होता है कि हम जा रहे हैं लाइफ में, कहीं कोई दिक्कत आ गई, पंचर हो गया, बस्ट हो गया, तो हमारे पास एक और टायर होना चाहिए ताकि हम लोग लाइफ में आगे बढ़ पाए, हम रुके नहीं उस जगह पे। और हमारी लाइफ में क्या हो रहा है हमारे साथ? क्या हम सिंगल सोर्स पर जी रहे हैं? बहुत बड़ा क्वेश्चन है। यहां पर दोस्तों देव गढ़वी जी की एक बुक है, eighty percent mindset twenty percent skills. तो हमारे पास ये सब कुछ माइंडसेट की बात है कि हम सिंगल सोर्स पे क्यों जी रहे हैं, क्यों हम अपने आप को इसी कंफर्ट जोन में रख रहे हैं, क्या हम अपने टाइम का सही यूटिलाइज कर रहे हैं। सो, हम स्टेबिलिटी हम चाहते हैं लाइफ में, इसलिए हमको second source, third source, fourth, fifth ऐसे सोर्सेज की जरूरत है। आप यदि रिच पीपल को स्टडी करेंगे, उनकी यदि बायोग्राफी पढ़ेंगे, उनके बारे में पढ़ेंगे, उनके बारे में जानेंगे, at least seven sources, minimum seven sources उन लोगों के पास है income का। अब हम लोगों ने क्या किया है, क्या हम सिंगल सोर्स पर जी रहे हैं? तो number one. Number two, diversification of income stream. हमको अपने income के स्ट्रीम को डाइवर्सिफाई करना चाहिए।
Normally क्या होता है, हम अस्सी परसेंट लोग जॉब ओरिएंटेड हैं। मैं जॉब को क्वेश्चन मार्क नहीं कर रहा हूं, हमारी फैमिली उससे चल रही है, बट क्या फैमिली चलाना ही हमारा कर्तव्य है? क्या हमको अच्छी लाइफ स्टाइल चाहिए? क्या हम चाहते हैं कि अपने बच्चों को ऐसी एजुकेशन दें जो डिजर्व करते हैं? क्या मेरे माँ बाप कुछ चार धाम यात्रा करना चाहें, उसके लिए मेरे को बजट एलोकेट करने में दिक्कत आ रही है? तो मेरे को डाइवर्सिफाई करना चाहिए अपनी income को। Let's say आप जॉब कर रहे हैं, जॉब से आपका घर खर्चा चल रहा है, बच्चों की एजुकेशन चल रही है, रेंट, ये सब चीजें चल रही हैं। क्या मैं alternate source of income generate करूं जिससे मैं कुछ सेविंग बढ़ा पाऊं अपनी? और आज बहुत सारे तरीके हैं, हम उन तरीकों के बारे में बाद में सेकंड वीडियो में बात करेंगे, बट हम पहले बात करते हैं हमको जरूरत क्यों है, राइट? तो मेरे को अलग अलग स्ट्रीम्स जनरेट करने पड़ेंगे। क्या आपने कहीं म्यूचुअल फंड में पैसा लगाया है? तो ये सब बातें हैं, तो इसलिए हमको डाइवर्सिफाई करना चाहिए, एक से अधिक income स्ट्रीम जनरेट करना चाहिए। और आज जिस युग में, जिस जनरेशन में हम लोग जी रहे हैं, वो है इंटरनेट का युग। तो वहां बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज हैं, हम लोग अपॉर्चुनिटी के बारे में बाद में बात करें। Yes, increase your financial security. हम कई बार ना अपने आप को इनसिक्योर महसूस करते हैं, और कई लोगों ने तो, मेरे दोस्त, मैं जब बात करता हूं तो उन लोगों के पास ठीक से हेल्थ इंश्योरेंस भी नहीं है, ठीक से मेडिक्लेम इंश्योरेंस भी नहीं है। कई बार हम लोग मेडिक्लेम इंश्योरेंस नहीं होने की वजह से जो हमारी सेविंग्स है उसको भी बड़ा डाका लग जाता है। जब कभी हॉस्पिटलाइज होने की जरूरत है, लेट से एक लाख दो लाख का बिल आ गया, तो कहां से जाएगा वो पैसा? हमारी सेविंग में से जाता है। तो क्या हमारे पास पर्याप्त मात्रा में मेडिक्लेम या इंश्योरेंस का बजट है? और यदि आप अकेले सिंगल हैं घर में कमाने वाले, तो ये बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क है अपने आप में। बच्चों की पढ़ाई के लिए कैसे हम प्लान करें, तो हमको थोड़ा सा फाइनेंशियल सिक्योरिटी की तरफ जाना चाहिए, तो इसलिए भी हमको डाइवर्सिफाई करना चाहिए अपने income स्ट्रीम को। और है क्वालिटी लाइफ। अभी हम लोग जो लाइफ डिजर्व करते हैं ना, क्या ये अमीरों के ही लिए बने हैं गाड़ियां? क्या महंगे रेस्टोरेंट, महंगे होटल्स अमीर लोग एंजॉय कर सकते हैं? हमारे नहीं है। कई बार हम लोग कंप्रोमाइज क्या करते हैं, हम लोग अपने आप को सेटिस्फाई करने की कोशिश करते हैं, हम अपने आप को समझाने की कोशिश करते हैं, नहीं भाई तेरे लिए नहीं है, नहीं तू ये अफोर्ड नहीं कर सकता है। क्यों? क्योंकि हमने कोशिश ही नहीं की कि हमारे source of income बढ़ जाए, हमारी सेविंग्स। आप देखिए नॉर्मली जो अपने आसपास देखेंगे, जो लोग जॉब में हैं, जो लोग गवर्नमेंट जॉब में हैं, जो लोग प्राइवेट सेक्टर में हैं, अल्टीमेटली जब रिटायरमेंट के टाइम पर आते हैं वो क्या कर पाते हैं अपनी सेविंग्स से? या तो एक घर बना लिया, बच्चों की शादी कर ली, इससे ज्यादा नहीं हो पाता है। तो हम क्यों अपनी income स्ट्रीम को नहीं बढ़ा रहे हैं? इन्वेस्टमेंट क्या है हमारी? हम रिच बनने की बात करें तो हमारी इन्वेस्टमेंट देखेंगे तो जीरो है। तो हमको इसलिए income स्ट्रीम्स बढ़ानी चाहिए। और opportunity for passive income, passive income की बात कहते ही ना मेरे रोंगटे खड़े हो जाते हैं। मैं लगभग अठारह साल तक मैंने जॉब की, I am T Ghaziabad से एम बी ए किया, बट कभी भी मेरे को एम बी ए में या फिर मेरी ट्रेडिशनल एजुकेशन में ये नहीं पढ़ाया गया कि passive income क्या होती है और उसको कैसे अर्न करना चाहिए। हम हमेशा जितनी देर काम करते हैं उतनी देर हमको income मिलती है।
जितनी देर हम वर्क पे जाते हैं उतनी देर हमको income मिलती है। कभी भी इन passive income की बात ही नहीं सोची। मैंने कहा ना ये सब कुछ this is all about the mindset. Passive income का मतलब है जब आप एक्टिवली काम पे जाओ या ना जाओ तब भी आपको income आनी चाहिए। जैसे आपने रेंटल प्रॉपर्टी ऐड कर दी, जैसे आपने कुछ स्टॉक्स में पैसा लगा दिया वो ग्रो कर रहा, जैसे आपने म्यूचुअल फंड में कुछ पैसा लगा दिया वो ग्रो कर रहा, या फिर आपने ऐसे ही मेरी तरह कुछ यूट्यूब पे कंटेंट क्रिएट कर दिया इससे पैसा आ रहा, या फिर आप ब्लॉग आर्टिकल्स लिख रहे हैं गूगल्स पे उससे पैसा आ रहा, या फिर आप कहीं पर side by side video editing का कोर्स कर रहे हैं उससे पैसा आ रहा। बहुत सारे ऐसी चीजें हैं, आज ड्रॉप शिपिंग कर रहे हैं, एफिलिएट मार्केटिंग कर रहे हैं, बहुत सारे ऐसे आर्टिकल लिख रहे हैं किसी के लिए, फ्रीलांसिंग कर रहे हैं। तो ऐसे आइडियाज हैं हमारे पास passive income के, जहां पे हम लोग अपनी income की स्ट्रीम्स को बढ़ा सकते हैं। या किसी के साथ आपने पार्टनरशिप कर ली लैंड में, प्रॉपर्टीज में, आप कहिए उसको मैं एक्टिवली काम नहीं करूंगा बट मैं आपको पैसा देता हूं। इन सब के बारे में हम डिस्कस करेंगे वन बाय वन मेरी फर्दर आने वाली वीडियोज पे। पहले हम बात करते हैं आज की कि हमारे पास multiple source of income क्यों होनी चाहिए। Reduced dependency as a single employer. हम जब कहीं पे काम करते हैं, जॉब करते हैं, हमारा एक एम्प्लॉयर है जिसके पास हम लोग काम कर रहे हैं और हमारे पास सोर्सेज नहीं है, तो हमारी डिपेंडेंसी बढ़ नहीं गई उनके पास क्या? वो जिस दिन चाहे हमको फायर कर सकते हैं। आज की डेट में आप बहुत सारी न्यूज में देख रहे हो, अखबार में देख रहे हो, हर रोज कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ घटनाएं घट रही कि वहां से इतने लोग कट हो गए, वहां से इतने लोगों को फायर कर दिया, वहां से इतने लोगों को किक ऑफ कर दिया। What is this? इसका मतलब हमारी डिपेंडेंसी बढ़ गई उन लोगों के ऊपर। उसके बाद हम लोग आठ साल, नौ साल, दस साल जॉब करने के बाद फिर हमारी जब जॉब निकलती है फिर हमको सोचना पड़ता है कि नई जॉब, नई जगह कहां शुरुआत करें। फिर हम फिर उसी जगह पर आते हैं जीरो पे। तो क्या हमको उस एम्प्लॉयर पर डिपेंडेंट रहना चाहिए? क्या हमारे पास कुछ और सोर्सेज हो तो हम थोड़ा स्ट्रांग नहीं हो जाएंगे? फिर हम उनकी कंडीशन पर काम करने लगते हैं कि वो जैसे कह रहा है वैसे काम करो, कि वो जैसे चाह रहा है वैसे मोल्ड हो जाओ। हम अपनी चीजों को कंप्रोमाइज करने लगते हैं। ये हमारे साथ दिक्कत है यदि हम लोग सिंगल एम्प्लॉयर के पास काम कर रहे हैं, यदि हमारे पास multiple source of income नहीं है। रिटायरमेंट प्लानिंग या फिर लिगेसी बिल्डिंग, हम कब रिटायर होना चाहते हैं? क्या मैं साठ साल तक ऐसे ही काम करते रहूं? और एक चीज और देखेंगे, ये बड़ी इंटरेस्टिंग सी बात है। कई बार आपने देखा जो लोग लंबे टाइम तक जॉब में या अपने वर्क एरिया में काम कर रहे हैं उनको क्या मिलता है बहुत से ज्यादा? शुगर, बी पी, थायराइड या फिर मल्टीपल और भी डिजीजेस। एक जगह पे काम किया, एक एम्प्लॉयर पर काम किया, प्रेशर में काम किया, कंप्रोमाइज करके काम किया, बहुत ज्यादा सेविंग्स नहीं है। जॉब एक ऐसी चीज है जहां हम अपने ड्रीम्स को, अपने सपनों को पूरा नहीं कर सकते हैं।
तो वहां पे हम लोग क्या लिगेसी छोड़ के जा रहे हैं अपने पीछे वालों के लिए, अपने बच्चों को हम क्या देके जाएंगे। मैंने जॉब में जीरो से स्टार्ट किया और मैं लेट से दो लाख, ढाई लाख, तीन लाख तक पहुंचा अपनी लाइफ में, और मेरा बच्चा जब शुरू करेगा क्या वो तीन लाख के बाद आगे को शुरू कर पाएगा या उसको भी जीरो से स्टार्ट करना पड़ेगा? ये बड़ा क्वेश्चन है अपने आप में। तो हम बच्चों के लिए क्या छोड़ के जा रहे हैं, या मैं अपने घर की ई एम आई उसके पास छोड़ के जा रहा हूं कि बेटा तुम बड़े हो रहे हो, इस घर की ई एम आई अब तुम पूरा करोगे, या मैं बच्चे की एजुकेशन की ई एम आई उसके लिए छोड़ के जा रहा हूं, बेटा अब तुमको मैंने लोन लेके पढ़ा है, अब इसकी तुम फीस तुम भरो, या मैं उनके पास कोई ऐसी लिगेसी छोड़ के जा रहा हूं, बेटा यहां तक मैं बिजनेस को लेके आ गया हूं, इसके बाद आगे को ये बिजनेस तुम्हारा, या मैं इतनी प्रॉपर्टी मैंने अर्न की, इतनी प्रॉपर्टी मैंने बनाई, इसको एंजॉय करो। ये सब बड़ा क्वेश्चन है हमारे लिए। इसके लिए हमको थोड़ा सा ना बैठ के अलग से सोचना पड़ेगा, हम क्या प्लानिंग कर रहे हैं। इनहांस क्वालिटी ऑफ लाइफ, मेरी क्वालिटी ऑफ लाइफ मैं कैसे जी रहा हूं, मैं क्या हर बारी वो मीडियोकर वाली लाइफ जी रहा हूं, क्या मैं वो मिडिल क्लास वाला ट्रैप में फंसा हूं अभी भी, या मैं इससे बाहर आना चाहता हूं। ये सब कैसे पॉसिबल होगा जब तक हम multiple source of income generate नहीं करेंगे। तो एक बारी मेरे को कमेंट्स में लिखिए, क्या आप रेडी हैं multiple source of income generate करने के लिए, और यदि आप चाहते हैं कि हम एक दूसरे की हेल्प करें, कैसे हम लोग multiple source of income generate कर सकें, कौन कौन से आइडियाज हैं जहां पर हम लोग काम कर सकते हैं, तो प्लीज कमेंट में लिखिए, हम लोग एक दूसरे की हेल्प करेंगे, will give you more ideas. और मुझे वीडियो में देखने के लिए, सुनने के लिए thank you so much, thank you so much. मुझे यकीन है ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। आप अपने साथ के दोस्तों को भी इस वीडियो को रिकमेंड कर सकते हैं, उनको शेयर कर सकते हैं। और ये सब आइडियाज मैंने सीखे रॉबर्ट टी कियोसाकी के हिसाब से, जहां पे उनकी रिच डैड पुअर डैड या फिर रिटायर यंग रिटायर रिच, ऐसी बहुत सारी उनकी बुक्स हैं, ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरीज बिजनेस और the business school, ये सब आइडियाज वहां से जनरेट किए। जब मेरी लाइफ में सब पहले आई, आज से तीन साल पहले, और आज देखेंगे लाइफ में चेंजेस। मैं आगे की वीडियोज में ये सब डिस्कस करूंगा आपसे। So thank you so much once again. जय हिंद।